So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आईफोन 13 सीरीज़ में जब आप कोई भी वीडियो को प्ले करते हैं बट आपको वहाँ पे शो होता है sorry this type of video can not be saved to this device. Okay, तो बेसिकली इसका रीज़न क्या है और इसका सॉल्यूशन क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए, कुछ कुछ कंटेंट ऐसे रहते हैं इनकरप्टेड रहते हैं जिसकी वजह से आपको इस टाइप की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर जो भी कॉन्टैक्ट को सॉरी कंटेंट को आप सेव करना चाहते हैं बट वो इनकरप्टेड है तो आपको इस टाइप की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ओके, बट आपको लग रहा है कि वो जो वीडियो है वो इनकरप्टेड नहीं है, हमारे फ़ोन का ही फॉल्ट है, तो आपको अगर फ़ोन की प्रॉब्लम लग रही है, आपको फ़ोन की प्रॉब्लम को फिक्स करना है तो आपको जाना होगा अपने आईफोन 13 की सेटिंग्स में। Then आपको जनरल पे क्लिक करना है, आपको स्क्रॉल डाउन करके ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफ़र और रीस्टार्ट, ठीक है, ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन, सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे, रीसेट पे क्लिक करिए और सिंपल आपको अपने आईफोन 13 के जो आल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ओके, इसमें आपके स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है, then definitely आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.